तो क्या आपने कभी सोचा है कि आखिर चिंपैंजी बंदर अपना पूपस फेक के लोगों को क्यूं मारते हैं आप मानो या ना मानो मगर किसी चिंपैंजी के सामने जाने पर वो आपको अपना पूप फेक के मार सकता है मगर पूपस ही क्यूँ दरसल चिंपैंजी के एवल्यूशन को देखे तो जंगल में खत्रा महसूस होने पर पत्थर या लकडिया ही फेकते थे मगर फिर जैसे ही उन्हें जू के अंदर रखा गया उनके पास फेकने के लिए बहुत काम ही चीजे पची थी इसलिए उसने अपने पूपस फेकना सुरू कर दिया और उसने नोटिस की कि पूपस फेकने पर लोग ज़्यादा दूर भागते है और आप में से 99% लोग सब्सक्राइब करना भूल जाते हो और अभी तक नहीं कियो तो कर दो यार